हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज है इक्कीस जून, तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। और इसी अवसर पर हम लोग आए हैं Asola Wildlife Sanctuary. और जब आप Asola Wildlife Sanctuary आएंगे तो इसके गेट पर ही आपको मिलेगा butterfly park और वहाँ से सोलह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है ये खूबसूरत नीली झील, जो कि बहुत ही अच्छा एक पिकनिक स्पॉट है। यहाँ पर आप अपनी फैमिली के साथ आ सकते हैं और पिकनिक एंजॉय कर सकते हैं। पहुँचने के लिए आपको सबसे पहले एक फॉर्म भरना पड़ेगा जिसकी टिकट है दस रुपये। और दस रुपये की टिकट के बाद आपको फ्री जो गोल्फ़ कार है उसके थ्रू यहाँ तक छोड़ा जाएगा और वहाँ से वापस भी लाया जाएगा। और जो कि रास्ता है आपको पड़ने वाला है सोलह किलोमीटर, और सोलह किलोमीटर के रास्ते भर आप काफ़ी इन्जॉय करने वाले हैं और काफ़ी सारे आपको एनिमल्स रास्ते में देखने को मिलेंगे, जिसमें शामिल है बारहसिंगा, हिरन और भी काफ़ी जानवर आपको देखने को मिल सकते हैं। तेंदुआ मिल गया रास्ते में तो आप बहुत खुशनसीब हैं। तो चलिए दोस्तों, हम सबसे पहले घूमने वाले हैं नीली झील और उसके बाद जब हम वापस आएंगे तो घूमेंगे butterfly park. तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आपको बताते हैं कि किस तरीके से आपको प्रक्रिया पूरी फॉलो करनी है। तो दोस्तों, हम लोग पहुंच गए हैं Asola Wildlife Sanctuary के मेन गेट पर। और अगर आप Delhi एन सी आर पर रहते हैं तो आप यहाँ पर अपनी पर्सनल कार से आ सकते हैं। और एड्रेस रहेगा Tughlakabad Karni Singh shooting range के सामने है, ये बिल्कुल अपोजिट है। और अगर आप मेट्रो से आना चाहते हैं तो नियर मेट्रो पड़ेगा Tughlaqabad मेट्रो स्टेशन। जब आप टिकट काउंटर पर पहुँचेंगे तो वो आपको एक फॉर्म देंगे जिसमें आपके साथ जितने भी मेंबर हैं, जिनकी संख्या मिनिमम छः होनी चाहिए, उनकी डिटेल आपको प्रोवाइड करानी है, जिसमें आपको अपना नाम भरना है, उसमें आपको अपनी एज भरनी है और साथ ही साथ आपको आधार कार्ड की डिटेल भी अपनी प्रोवाइड करानी है जितने भी लोग आपके साथ में हैं। और उसके बाद संख्या के हिसाब से आपको जो गोल्फ़ कार है वो आपको प्रोवाइड कराई जाएगी और मिनिमम एक गोल्फ़ कार में छः लोग ही जो है वहाँ पे जा सकते हैं।
हमारे कुछ डॉक्यूमेंटेशन वर्क पूरा करते हुए।
और अब हमने सेंचुरी के अंदर प्रवेश कर लिया है। सामने ये साइकिल स्टैंड है जिसमें कुछ साइकिल नज़र आ रही है हम लोगों को। और वैसे जब हमने पूछा तो हमें मना कर दिया गया है कि साइकिल से आप अंदर विजिट नहीं कर सकते हैं। और यही है वो गोल्फ़ कार जिसके थ्रू हमें ले जाया जाएगा। और सामने आप देख पा रहे होंगे कुछ नई आपको बुलेट नज़र आ रही हैं। तो ये भी जो भी आर्मी के पर्सनल जो भी इसके अंदर रहते हैं उनके आने जाने के लिए ये उनको दी गई हैं, बिल्कुल नई है ये देखिए। और जब आप फॉर्म भर देंगे तो आपको ऐसी टिकट मिलेगी जिसमें छः मेंबर अलाउड होंगे। और चलिए अब हम लोग चल दिए हैं गोल्फ़ कार के थ्रू नीली झील की तरफ। और मैं अकेला रह गया था तो चलिए मैं भी बैठ जाता हूँ फटाफट इसके अंदर। और
Jungle safari पकड़ने वाला नहीं आ रहा यहाँ पे कुछ भी। ये फोटो की फोटो चढ़ा रहे भाई थोड़ा एक
भाई।
Garden मौज आ रही है, मौज आ रही है।
वीडियो लगा लेना, वीडियो बनाओ।
कहाँ से मेरे को पता नहीं है।
दबा के रखो इसे बस,
घूमा हुआ है एरिया हमारा ये।
दबा के रखी थी।
वाह।
पैदल घूमते थे।
और हमारी एक गाड़ी थोड़ी आगे जा रही है, हम थोड़ा उनसे पीछे हैं।
तो दोस्तों देख सकते हो आपको कितना बेहतरीन नज़ारा देखने को मिल रहा है, चारों तरफ हरियाली हरियाली है।
और हम JUNGLE SAFARI पे निकल गए हैं।
और आवाज ऐसी आ रही है,
भाई कोई जानवर वानवर दिखाई नहीं तो रोक लेना।
देखिए ये आगे सिंचाई वाले टैंकर जा रहे हैं, जो इसमें प्लांट लगे हैं उनकी सिंचाई करते हैं ये लोग।
इस चीजें फ्रंट की नहीं होती है इसे।
हो जाती है रोक के।
और हमने ओवरटेक कर लिया और एक गाड़ी हमारे आगे जा रही है।
अभी नहीं बाइक सीखा करते थे इस रोड को बाइक सीखते थे, बाइक इस रोड। और ये हमारी एक बढ़िया भाई बढ़िया भाई बोल रहा पता नहीं
और ये हमारी पहली गाड़ी आ गई है। और
भैया हमारी गाड़ी तो वैसे ही है।
पहाड़ी तो वही है यार, घूमी घुमाई, लेकिन बस अब कोई घुमा रहा है। <laughs> मैं बस देख रहा हूँ चेंज क्या आया भाई, चेंज तो कुछ खास दिख नहीं रहा
नहीं चेंज थोड़ा बहुत तो है।
यार। लोग क्या तो हिरन हिरन दिखाई दे रहा है यार, तो कुछ दिख नहीं रहा।
ये बोल रहे हैं हमें तो दिखते हैं तो मैं क्या दिखाऊं।
भाई साहब तो गाड़ी की सीट है वो काफ़ी कंफर्टेबल है, मज़ा आ रहा है इसके अंदर।
गाड़ी बड़ी मजेदार है यार, ड्राइवर जी का तो कहना ही क्या है।
ये वो साइकिल किसके लिए थी फिर?
और
वो
ड्राइवर जी साइकिल भी थी
वो साइकिल मजा आ रहा है बिल्कुल बढ़िया।
तालाब।
नीली झील यहाँ से पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर है और हम उसकी तरफ ही जा रहे हैं अभी।
स्टिक लानी चाहिए थी मेरे तो
और ये हमारे
मजा तो भाई ग्रुप में जाने में ही है भाई, अकेला सिंगल आएगा बंदा पक जाएगा।
ये सिंगल में मजा भी नहीं आता।
और सिंगल में आपको घुमाएंगे भी नहीं। <laughs>
साइकिल पकड़ो है,
इस साइकिल की टंकी तक तो हमने दौड़ लगाई है, टंकी तक दौड़ लगाई है।
ये यहाँ तक हम लोग दौड़ लगाने आते थे। और ये इधर इस तरफ टंकी है।
चल रही है।
ये काफ़ी बढ़िया कंफर्टेबल रोड है।
रोड तो बढ़िया कर दिया भाई, मेरे को जंगल जैसा फील दे रहा है वो दोनों पक्का में नहीं आना।
साउथ अफ्रीका आ गए।
<laughs> तो जानवर तो हमें नज़र नहीं आ रहे, लेकिन माहौल काफ़ी बढ़िया लग रहा है इधर,
मौसम बढ़िया, धूप धूप नहीं निकली।
मौसम बढ़िया है।
हवा भी बढ़िया चल रही है।
और हमारी एक और गाड़ी कुछ ही आगे चल रही है।
भैया सही बताऊँ भैया, ऐसी प्लान बना लिया करो संडे संडे कहीं कहीं।
हाँ बढ़िया है, तो पाँच सौ रुपये मिला लिया अगली बात है।
और क्या बताओ,
और ये पानी टंकी हुआ करती थी पहले।
माना का छुट्टी है, घर में पड़े हुए हैं भाई, घूम लेते हैं भाई। जिम कॉर्बेट नहीं तो खाली में नीली झीली घुमाओगे कहीं और घुमाओगे बस, ये अंदर अंदर
नीली झील भाई
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
जानवर वानवर दिखाएं ऐसे दिख जाएंगे।
वो तो दिख जाएंगे, जानवर तो जा ही रहे हैं आगे।
अभी तक तो कोई दिखा नहीं।
तो
जंगल कहाँ है अभी तो प्लांटेशन की आएगी।
अच्छा हाँ भाई दोस्तों मजा आ रहा है।
तो ये एक घंटे हमारे अंदर जाने का सफ़र है और एक घंटे हमारे वापस आने का सफ़र है।
टावर नहीं दिखना चाहिए इधर से।
और हम नीली झील पर जा रहे हैं। इसके अंदर देखिए पानी का टैंकर जा रहा है।
अब मत आना, हम तो आ गए अंदर।
हेलो
भैया टावर नहीं दिखना चाहिए, पता चल जाएगा लोगों को।
कहीं जा रहे हैं वो भी सब लेके आना है भाई। अब क्या करूँ,
देखिए लगातार चले जा रहे हैं हम और ठंडी ठंडी हवा लग रही है।
आप पक्का घर पे हैं? अरे हरियाली दवाई बहुत कर दी। बीस की लिमिट है भाई, बीस में चल रही है गाड़ी। <laughs>
मतलब स्पीड हो सकती है।
वो शुरुआत में
तो बाइक बाकी फिसल जाएगी अगर ज्यादा चलोगे तो।
देखिए इस पूरे में कीकड़ हुआ करते थे, इसको उखाड़ के नए प्लांट्स लगाए गए हैं।
अपने घर पहुंचने वाले हैं <laughs> धीरे धीरे करके।
एक और हम मेन गेट से अपने घर पहुंचने वाले देखा जाए तो। <laughs>
सच में। अरे हाँ आए तो गए। ये
और अभी यहाँ से नीली झील तेरह किलोमीटर की दूरी पर है। देखिए बोर्ड दिखा रहा है, अभी यहाँ से तेरह किलोमीटर और दूर है।
अरे हम भड़कल झील जाएंगे, भड़कल
और वहाँ पे पहुँचकर हम आपको झील के नज़ारे दिखाएंगे कैसी लगती है झील। और यहाँ पे चार आर्टिफिशियल झरने जो हैं वो डेवलप करे जाएंगे,
झरने और बन जाए तो मजा आ जाएगा भाई। अगर एक गेट उधर ही डाल देना हमारे तो भाई बहुत सी पब्लिक घूमने आएगी।
नहीं डालेंगे उधर।
हैं? अरे टिकट नहीं है ना उधर भी, टिकट काउंटर होना चाहिए उधर।
और देखिए हम अपने
ये अच्छा
अच्छा हाँ, यहाँ पे तो हम
तरफ से घूमते घूमते हम कब्रिस्तान आ गए हैं।
नहीं, कब्रिस्तान के लिए जगह है, अब ऐसे नहीं है।
टिकट काउंटर हो जाए तो मजा आ जाए।
देखिए कब्रिस्तान आ गया वापस।
फौजी राउंड पे लग रहे हैं भाई, यही धर लेते हैं हमें पकड़ के घर पे आ जाए इधर से।
और देखिए आर्मी के लोग जा रहे हैं, देखिए आर्मी के लोग हैं।
हैं गाड़ी को ढूंढते हैं। हाँ
इसके
भाई इतना दूर दौड़ के आए उधर से।
देखिए इसके पीछे हमारा घर है और हम लोग कितने दूर से यहाँ पर आए हैं रिटर्न करके और वापस वहीं से। ये शमशान घाट है इस तरफ और उधर कब्रिस्तान था।
टिकट है।
और हम जा रहे हैं फौजी पिच की तरफ
हाँ फौजी भी जा रहे हैं।
और फौजी पिच की तरफ से होते हुए हम जाएंगे झील की तरफ।
मेरा पानी पीने के लिए सबका जुगाड़ बना रखा है।
हाँ
ऊपर जाते थे बहुत टाउन पे।
हाँ हाँ हाँ,
ये गैयों की टिकट नहीं है क्या?
अच्छे नजारा देखने मजा आ रहा है ना।
देखिए मैं अकेला बैठ के जा रहा हूँ इसमें, सामने फौजी पिच है ऊपर।
यहाँ यहाँ मेरी बाइक का एक्सीडेंट हुआ था। ओहो यहाँ तो चुंगी बना दी।
देखिए इधर भी रास्ता डेवलप कर दिया है।
तीखा मोड़, तीखा मोड़, तीखा मोड़।
हाँ बस वो नहीं है शेर बात।
देखिए अभी हम चले जा रहे हैं और हमारा एक घंटे का रास्ता बताया गया हमें कि एक घंटा लगेगा हमें मेन गेट से और नीली झील तक पहुंचने के लिए। देखिए ये हमारी कॉलोनी है उस तरफ और स्पीड यहाँ पे ये मार्क लगा हुआ है बीस।
ये तो पेड़ वेड़ सब काफी थे हमारे पास।
नीली झील ग्यारह किलोमीटर।
देखो अभी नीली झील अभी भी ग्यारह किलोमीटर की दूरी पर है, यानी कि बहुत मज़ा आने वाला है अभी हम लोगों को।
ओ भाई बड़ा लंबा टूर है।
मजा
और अगर देखो बरसात का मौसम हो रखा है और बरसात भी हो जाए बीच में तो भाई क्या नहीं क्या।
झील तो दिख ही जाएगी, पानी और मिल जाएगा।
तूफान आ जाए तो और भी मजा है। और ये फौजी लोग लगे हुए
देखिए अभी भी डेवलप कर रहे हैं, देखिए आर्मी के लोग हैं, इसको अभी भी डेवलप करने में लगे हुए हैं। आगे भी कुछ लोग खड़े हुए हैं।
अभी को एक बार पकड़ के ना हाथ में ले गए थे।
अच्छा
भाई गुड़गांव दिख गया।
देखिए ये जो बिल्डिंग आप सामने देख रहे हो ये गुड़गांव की बिल्डिंग है। ये देखिए,
अब ट्रैकिंग वाले आ गए, बढ़िया बढ़िया वाले।
देखिए ढलान है यहाँ पे तीखी, देखिए कितनी तीखी ढलान है ये।
तो बाइक से आना अलाउड नहीं इधर है, फिसल जाएगी इसलिए या फिर कोई जानवर हमला कर देते हैं।
और यहाँ पे देखो काम कर रहे हैं लोग,
देखिए इसके अंदर
ओ सिंगल देख के हमला कर देता है।
देखिए हमें ड्राइवर साहब बता रहे हैं कि अगर आप सिंगल घूमने आते हैं तो उसमें जानवर हमला कर देते हैं, और अगर आप और अगर आप ग्रुप में आते हैं तो जानवर हमला नहीं करते हैं।
यार ये बनाया बढ़िया जंगल भाई, मस्त लग रहा है। वो ये नज़ारा थोड़ा बढ़िया देखने को मिल रहा है भाई।
और देखिए लोग अभी भी इसको डेवलप करने में लगे हुए हैं।
काम चल रहा है।
और फिर से हम तीखी ढलान पे जा रहे हैं नीचे।
यार मुझे तो लगा था दौड़ बर्बाद हो जाएगी कहीं बंद निकला तो।
देखिए बिल्कुल तीखी ढलान है। और हम इस बात के लिए खुशनसीब हैं कि इस गोल्फ कार की बैटरी पूरी चार्ज है,
पहाड़ के लिए, पहाड़ की, पहाड़ की, ये पहाड़ के लिए ना, पहाड़ की
क्योंकि अगर चार्ज नहीं होती तो फिर हम लोग आ नहीं पाते। ये
एडवेंचरस है।
पहाड़ है भैया, कहीं और सफारी नहीं है।
अरे वाकई बहुत लंबा है भाई।
ग्यारह किलोमीटर और बीस की स्पीड से
नहीं घुमा के ले जा रहे
तेरह किलोमीटर है ना
चल रहे हैं।
<laughs>
यहाँ पे, कितना यहाँ
ग्यारह किलोमीटर बीस की स्पीड से चलता है भाई।
हाँ ये झील सोलह किलोमीटर है।
देखिए एक मचान है बीच में, देखिए एक मचान है बीच में।
अरे वो टी मचान किस चीज की है?
आगे बैठना है मुझे।
देखिए ये जंगल को नजर रखने के लिए मचान मचान भी है सामने।
अच्छा वो नजर रखने वाले एक मचान हमारे लिए भी बना रखी, मैंने देखा था। एक मचान टूरिस्ट के लिए भी है।
देखिए अब चढ़ाई आ गई है, अभी हम ढलान पे चल रहे थे।
जब बात
देखिए अब चढ़ाई चल रही है ये। और अगर मैं इस तरफ दिखाऊं तो देखो कितनी गहराई है उस तरफ। देखिए
देखो एक अराउंड में खत्म हो जाती होगी बैटरी,
तो देखिए अब हम ऊंचाई पर आ गए हैं और सामने ये ट्रक आ रहा है अभी सामने, और हमारी गाड़ी को साइड में लगा दिया गया है, पास कर रहे हैं ट्रक को।
एक मिनट रोकना
आस पास गहरी गहरी खाई है इसलिए पास
भैया।
जी ट्वेंटी का सिंबल लगा हुआ है और ट्वेंटी किलोमीटर की स्पीड शो कर रहा है अभी भी।
एक ही तो कभी नहीं आएगा।
नीली झील अभी भी नौ किलोमीटर की दूरी पर रह गई है। और हमारे ड्राइवर साहब कह रहे हैं कि अगर तेंदुए का हमला हो जाएगा तो गाड़ियां बंद हो जाएंगी गोल्फ कोर्स वाली, जब खुली गाड़ी में यात्रा कर रहे हैं।
हाँ भैया, भैया ग्रुप नहीं है, पर्सनल भेज देना, ठीक है।
और अभी तक ऐसा कोई और ऐसा कोई अभी तक देखिए अभी हमें और हमें
देखो डोडो डोडो देख लो आप,
फोटो नहीं है, टीचर है।
<laughs> और ये मोरनी, ये मोरनी है, देखो ये देखिए मोरनी।
और ये और ये निडर मोर बना बना वीडियो बना।
बन रही है। ये जानवरों के लिए पानी का इंतजामात किया गया है।
हवा टाइट हो जाएगी
तेंदुआ दिख जाए तो मजा आ जाए, दस रुपए वसूल।
हाँ भाई हाथ हिलाओ भाई। और हमने
टांग दिखा रहा मुझे, अभी रुक जा रहा
हमने अपनी आ, आगे वाली गोल्फ कार को लगभग चेज कर लिया है।
तेरे को तेंदुए से हमला करवाता हूँ।
पता नहीं कहाँ है।
गाड़ी है बनाई लेके आए होंगे कहीं से।
ये गोल्फ कोर्स की है,
नेटवर्क भी तो नहीं चल रहा
भाई यहाँ का नेटवर्क एरिया फेल हो गया है ना।
गोल्फ कोर्स वाली है।
बोले भाई नेटवर्क सब बंद हो, थोड़ा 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 चक्कर से आ रहे हैं ना।
देखिए यहाँ पे बोर्ड पे लिखा हुआ है कि इसके अंदर आ, बबूल, जामुन और शीशम के पेड़ लगाए गए हैं इसके।
पीछे बैठने में ज्यादा है।
तो यहाँ से खाई दिख रही है हमें,
ओ वाओ भाई क्या सीन था।
इन पर तेंदुआ हमला नहीं करता, बैठे हुए यहाँ पे आराम से।
अरे यार ये देखिए खाई है,
और जानवर दिखते हुए, जंगली कुत्ते दिखते हुए
नहीं भेड़िया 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 आ गया ओए।
देखिए इसके आगे खाई है
ये
और यहाँ से छह किलोमीटर की दूरी पर है ये।
ये है खतरनाक एरिया।
आ, बोर्ड पे लिखा हुआ है कि लेपर्ड है इसके अंदर और ये कटीली जाली भी लगा रखी है।
कटीली बाढ़ देख के लग रहा है एरिया खतरनाक हो गया है।
देखिए यहाँ पे अब
ग्रे मंगूर तो ग्रे
हाँ हाँ
वही बोलते हैं क्या और दिख मजा आ रहा है।
नील गाय
भारत
दुनिया मेहरबान है।
आई ना,
देखिए इसमें
है ना है भाई, स्क्रिप्ट है ना,
गलती से दिखी जाए।
और सेल्फी भी ले लूँ बाद में, उनकी सेल्फी लेगा गर्दन पे तो रखा है।
मंदिर पे होंगे ना।
और नहीं खाया छोटे छोटे दाने
हाँ
मटर जैसे दाने।
उतर के मतलब वहाँ पे यहाँ से ये सीधा रास्ता किधर जाएगा?
देखिए अब हम नीली झील के करीब ही पहुंच गए लगभग।
तो हम जो झील जा रहे हैं वो दूसरी झील है, और हम ना उधर दूसरी झील वो लगे। ओए ओए उधर उंगली मत करें, नहीं पड़ जाएंगे बीच। ये कहने लगे
इससे पास से बनाता हूँ उसकी वीडियो।
तेंदुआ आ रहा है सामने।
ओए
ओए भाई पीछे पड़ जाएगा भाई हमारे।
ये क्या शानदार आवाज आ रही है।
हाँ आ रहे।
मामूलिया।
लोगों के लिए बढ़िया बनाया है, बेचारे जानवर दुखी हो गए थे।
देखिए जंगल फिर से घना होने लगा धीरे धीरे। अभी खुला हो अभी खुला हो गया था, फिर से घना होने लगा है।
अरे आओ जा वहीं से
देखिए बिल्कुल घना होने लगा जंगल।
और भी कई लोग के लिए निवास बना रखा बोर्ड
मौसम की दाद देनी पड़ेगी आज।
अबे ये तो बेकार बोर्ड लगा रखा है, सफेद दिन तो नहीं दिखेगा।
और ये हमारा पीछे से रास्ता और ये आगे का रास्ता।
जंगल के घना यार, जंगल वाकई घना हो गया है। और ये दमा दिख रहे हैं, दमा दिख गया, दमा।
देखिए ये
भाई ये हमेशा लकड़ी पे ही बैठता है।
मऊ का वहाँ थे हम।
अब भाई लग रहा है ऐसा ऋतिक के जंगलों में आ गया भाई।
हम्म राजा जी में आ गए जैसे हम।
अब आएगा तीन
हाँ आ गया ब्लॉग बना भाई, ब्लॉग बना।
ये देखिए, ये देखिए पीछे हो गया, हो गया।
बंदरों की तरह मत कर लेना। नहीं
चलिए
गाजर इनको दी गई है खिलाने के लिए,
देखिए ये हिरन है, कितने क्लोज से हम फोटो ले रहे हैं। देखिए ये हिरन है,
तो वो तो भगा ले गया गला कहीं का।
वाह। चलिए एक पिक ले लेता हूँ एक।
फोटो फोटो एक फोटो।
ठीक है,
चलो भाई
चलिए ये और ये JUNGLE SAFARI का हमारा उद्देश्य सफल हुआ।
अब सफल हुआ है
इतने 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 नजदीक से तो भाई कभी नहीं
देखिए
न, पहली बार देखा है।
देखने को मिले भाई, इतने नजदीक से कभी नहीं देखने को नहीं मिले।
देखिए दो देख, देख,
ये मारते मारते तो
खिलाने पिलाने को तो मैं खिला देते भाई।
देखिए देखिए नीचे आ रहा है ये, वाह।
वीडियो बना, वीडियो बना रहा है।
देखिए एक दो ये रे, एक पीछे है उसकी तरफ, देखिए दो पीछे भी हैं।
और ये धारी धारी हिरण नहीं है, बंदर भी साथ में बैठे हैं भाई।
कितना क्लोज से हम लोग इसके खींचे। देखिए
मजा आ गया देखने के, ये मजा आ गया भाई।
बंदर भी है, देखिए वाह।
चलो चलो,
ये
ना हिरन विरन देख के हो गया।
पैसा वसूल हुआ कि नहीं हुआ? <laughs> वो इससे पहले कि तेंदुआ के दिख जाए निकल ले।
देखिए बोर्ड पे ऊपर लिख रहा है गोगोई और नीचे मिल रहा है हमें हिरन।
मजा आ गया। वो गधा कहीं तो भगाया जा रहा है।
अरे यार
यार
और ये बाकी सही बोला था भाई ने, नीली झील के पास तो बहुत दिखाई देंगे, तो दिखाई दी। आधा समय भी दिखेंगे है भाई।
आते समय भी दिखेंगे।
भाई साहब
ये तो नेक्स्ट चांस है हमारे पास। कहाँ क्या दिखा, क्या दिखा?
रास्ता
देखिए, और
और ये फाइनली हम नीली झील के पास पहुंच गए हैं।
और हम नीली झील के पास पहुंच गए। और
धन्यवाद भाई, सही सलामत पहुंचाने के लिए।
और हमारे ड्राइवर का बहुत बहुत धन्यवाद।
अबे
और ये हमारे इतने सारे लोगों का ग्रुप है और इतने सारे लोगों का हमारा ग्रुप आया था एक साथ। और
अरे फोटो ले यार तू, हटा, मैं सेल्फी खुद ही लूंगा।
साहिल फोटो लेना है ना?
ले इसे कैमरा फोटो।
और असोला भाटी अभ्यारण्य के गेट से लेकर इस झील तक आने में लगभग आपको एक घंटा लगेगा। झील काफ़ी गहरी है
पानी आ रहा है झरने से।
और देखिए ऐसे सामने मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ कि झील देखिए कितना शानदार व्यू है यहाँ से इस नीली झील का,
वहां पे खड़े हो। मस्त जगह है।
इतना ऑसम प्लेस है। चलिए भाई, ये है हमारे, ये है गलेरिया के फ्लावर और ये विश्राम करने के लिए स्थल बनाया गया है इधर।
कि अब यहाँ पे हम सेल्फी स्पॉट पे जा रहे हैं ऊपर। ये सेल्फी स्पॉट बनाया गया है देखिए। और अब हम आ गए हैं सेल्फी स्पॉट पर। ये हमारा पूरा ग्रुप यहाँ पे रुका हुआ है सेल्फी लेने के लिए। और यहाँ से देखने भाई वाह से पिक क्लिक कर रहे थे और अब लोग इस तरफ आ गए हैं। यहाँ से कुछ और भी ज़्यादा बेहतरीन व्यू देखने को मिल रहा है। और यही है नीली झील। और पहले इसमें लोग तैरते भी थे, नहाते थे, और अब यहाँ पे अलाउड।
तो जैसे कि आज हम सबका ओपिनियन लेंगे, क्या नाम है तुम्हारा, कैसा लग रहा है आपको यहाँ पे घूम के आके?
हमें बहुत अच्छा लग रहा है, हम पहली बार आए हैं, सही है, हम आज आ गए और हमें बहुत मज़ा आ रहा है यहाँ पे।
लोगों का सवाल है कि आप यहाँ पे आने में आपका कितना टाइम लगा, कितना खर्चा हुआ, पैसे कितने खर्च हुए, आप बताएंगे?
खर्चा मात्र दस रुपए और दो घंटे टाइम मिला है घूमने का, बहुत मजे आए हैं, सारे जानवर देखे, बर्ड्स देखे, पक्षी देखे, जो भी है। और एक झील देखी जो हमें पता ही नहीं था कि हमारे जंगल में ये झील है।
अच्छा, और कितना खर्चा है और वहाँ से यहाँ तक का सफ़र आपने कैसे तय किया है, बताएंगे आप?
वहाँ घर से पैदल आए थे, फिर वहाँ से अंदर एंट्री करी, दस रुपए लगे चार्ज, फिर हम घूमे, अब हम वापस जाएंगे।
आप सब ये बताना भूल गए, वहाँ से हमें एक कार्ड सर्विस फ्री मिली है। देखिए आज योगा दिवस भी है, तो इस उपलक्ष्य में यहाँ पे हमारे विकास भैया हैं जो योगा कर रहे हैं।
अबे जानकारी तो दे दे, कम से कम लंच वंच लेके आ सकते हो खाना।
नहीं नहीं, और हाँ, आप लोग यहाँ पे लंच भी लेके आ सकते हो, बच सकते हैं कि आप अपने मंदिरों से बचे रहें। और कैसा लग रहा है आपको यहाँ पे आके?
अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है।
कुछ कहना चाहेंगे?
कहना चाहूँ
कुछ नहीं कहना चाहेंगे।
इधर धूप निकलने का टेंशन
इनसे मिलते हैं हमारे ये होनहार स्टूडेंट, बहुत ही अव्वल हैं पढ़ाई लिखाई में। तो बताइए कैसा लग रहा है आपको यहाँ पे आके?
अच्छा लग रहा है।
और ये देखिए फुल फुल पूरे मजे में दिखा दो।
चल दिए और अब हम चलते हैं वापस। और हमारा जो एक आधे घंटे का विजिट था वो पूरा हो गया है और यहाँ से हम वापस चल दिए हैं। और हम अपने स्पॉट को वापस छोड़ के चलते हुए देखिए वो पिछली बार की तरह इस बार भी हमसे आगे निकल गए हैं।
नहीं देखा मैंने
भाई नेवला नेवला उधर था, अब मैं दिखाता हूँ। देखिए ये जो गाय अंदर आपको नजर आ रही है डैड,
इधर से आगे
आ, ये देखिए
खत्म ही हो गई अब पूरी हो।
ये तेंदुए के द्वारा आ, मार के इसको डाला गया है। ये फिर से आप लोग हिरन नजर आ रहे हैं, देखिए वाह, अरे वाह, इसके पीछे बारह सिंगा भी है भाई, वाह।
बारह सिंह कहाँ है?
देखिए पीछे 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 पीछे,
अरे हाँ
वो बारह सिंगा जा रहा भाई, बोरा
अरे भाई इतना जूम तो अब कोई ये नहीं बोलेगा कि बारह सिंगा नहीं है भाई इसमें।
अब दिख गया भाई, बारह सिंगा भी दिख गया।
ये देखो ये बारह सिंगा आपको नजर आ रहा होगा। सर का स्पेशल thanks करना पड़ेगा कि हिरन दिखाने के लिए बा, बार बार कार को रोक देने पीछे। और हमारे पीछे भी एक कार आ रही है, तो जाना अब हम वापस Asola Bhati के मेन गेट पर पहुंचते हुए देखिए यार हम वापस आ गए हैं बिल्कुल सकुशल।
कुछ भी कहो, खाई और झील
जाते हुए नहीं देखे थे विवेक
तो ट्रिप में हमें इतनी लंबी ट्रिप में काफ़ी मज़ा आया है हम लोगों को।
या भी दूसरे रास्ते से आए थे वो गेट वेट है।
ओए इस जगह घूमेंगे भाई हम।
अपने प्रस्थान स्थान पर वापस आ गए हम, देखिए।
भाई अब तो लगा भाई पब्लिक यार मजा आया सच में।
और
मुझे लगा ये एंट्री थी पहले पहले मुझे लगा
नहीं वही थी।
और अब हम वापस आ गए हैं। और सोलह किलोमीटर की लंबी यात्रा के बाद चेहरे पे धूल काफ़ी जम गई हम सभी के। तो जाके अभी हम
मन है क्या?
और क्या बोतल बह रही है।
रिटर्न आने के बाद काफ़ी सारी चेहरे पे धूल लग गई थी, तो हम लोगों ने यहाँ पे आके सब लोगों ने अपना फेस को वॉश किया है। देखिए सब लोगों ने धोया है, पूरा चेहरा खिलखिला गया हम सभी लोगों का। और अब हम लोग यहाँ पे इसके अंदर ही butterfly park है, उसमें जा रहे हैं butterfly park के अंदर और पूरा अंदर विजिट करेंगे और आपको बताऊंगा मैं कितने प्रकार के इसके अंदर तितलियाँ हैं। तो चलिए चलते हैं मेरे साथ। अब हम जा रहे हैं इधर butterfly park के अंदर। ये काफ़ी घना है ये और काफ़ी अच्छा चलने के लिए ट्रैक भी बना रखा है। और देखिए सामने कितनी कितना बड़ा जो है बटरफ्लाई का एक डिज़ाइन बना रखा है, ये देखिए। और ये छोटे छोटे डिज़ाइन बना रखे हैं बटरफ्लाई के। और यहाँ पे काफ़ी बड़ा डिज़ाइन बना रखा है बटरफ्लाई का। और देखिए पीछे से मुझे पानी के झरने की जैसी आवाज़ आ रही है, देखेंगे उधर क्या है। चलिए इधर से चलते हैं अंदर। और ये अमरूद का प्लांट है, इस पर लिखा हुआ है। भाई अभी तक मुझे इसके अंदर कोई तितली देखने को तो नहीं मिली है अभी तक। देखिए ये यहाँ पे आप नज़र आ रही हैं तितलियाँ, नाम लिया और दर्शन हो गए। देखिए ये यहाँ पे अब नज़र आ रही हैं कुछ। और इस बोर्ड पे लिखा हुआ है कुछ, why do the white bask with their wings half open. और ये कितने टाइप्स की इसमें तितलियाँ, उसके बारे में यहाँ पे बोर्ड पे बताया गया है। ये बेर का प्लांट है, मेंशन है इसके ऊपर, मेहंदी हीना।
ये देखो ना पेड़,
देखिए ये ये ककरौंदा बोलते हैं हमारे गांव में इसको। ये ककरौंदा का प्लांट है, इस पे फूल आ रहे हैं। ककरौंदा तो खैर अभी नज़र नहीं आ रहा इसके ऊपर। और ये जो आप देख रहे हैं ये सारे के सारे वडेलिया की बेल है।
हमारे जाले हैं जाले।
सेल्फी स्पॉट है ये, आप यहाँ पे आराम से बैठ के सेल्फी खिंचा सकते हैं। देखिए बैठ गया, इनकी एक सेल्फी ले देता हूँ मैं। ये देखिए ये सेल्फी स्पॉट है एक। और चलिए इधर विजिट करते हैं हम लोग।
देखिए दोनों दोनों किस प्रकार एक दूसरे में उलझे हुए हैं।
चलिए और अंदर ले चलता हूँ मैं। और उसमें काफ़ी सारे जो है रास्तों का जाल बना रखा है, आप कहीं से भी निकल के आप मेन रास्ते में आ सकते हैं। तितलियाँ उस तरफ मुझे उड़ती हुई नज़र आ रही हैं, तितलियाँ। काफ़ी घना है ये अंदर से। देखिए ये बरगद है, काफ़ी छोटा है ये। और रास्ते पूरे भूल भुलैया से बना रखे हैं वास्तव में, लेकिन भटकोगे नहीं आप। किसी भी एक रास्ते पर अगर चलते रहोगे तो आप मेन गेट पे वापस पहुंच जाओगे। ये साइन बोर्ड लगा हुआ है, बटरफ्लाई रेस्टिंग एरिया। तो पहले हम लोग झील को घूमकर आ गए और उसके बाद हम लोग butterfly park में विजिट कर रहे हैं। और आप चाहें तो पहले butterfly park में विजिट करके उसके बाद झील जा सकते हैं। उनके पीछे सिक्योरिटी गार्ड घूम रहे हैं। तो काफ़ी अच्छा डेवलप कर रखा है, एक बेहतरीन पिकनिक स्पॉट हो सकता है आपके लिए अगर आप एडवेंचर चाहते हैं। और देखिए लिखा हुआ है office of deputy conservator of the forest south.
और अब हम जा रहे हैं Aravli अरण्य केंद्र। ये है कमल के फूल, तो ये इसको अभी डेवलप कर रहे हैं इसको।
जूम करके लो, जूम करके, जूम करके लो।
ओ हाँ कमल लोटा।
देखिए मैं थोड़ा सा इसको जूम करके आपको कमल का फूल दिखाता हूँ।
अंदर तो बहुत सारे हैं, पत्तों से ढके हुए हैं।
ये आपको नजर आ रहा है। आज से करीब चार साल पहले हम लोग यहाँ पर विजिट करने आए थे, तो तब से इसको थोड़ा और ज़्यादा इसको डेवलप कर दिया है। और वहाँ पे एक आपको ब्रिज दिख रहा होगा, वहाँ पे हमने पिक्स खिंचाई थी वहाँ पर। चलिए वहीं पे ले चलते हैं आपको वापस। तो यहाँ पे आपको अलग अलग जगह पर अलग अलग स्पॉट देखने को मिलेंगे।
यही वो जगह है जहाँ पर मैंने आज से दस साल पहले फोटो खिंचवाई थी।
देखिए कितना बढ़िया ये ब्रिज है
प्यारे दोस्तों, ये वो जगह है जहाँ पर मैंने दस साल पहले फोटो खिंचवाई।
और यहाँ पे आप बैठ सकते हैं। इसको अभी भी डेवलप कर रहे हैं। और जब हम लोग आए थे तब इसके जो आपको झरना दिख रहा है इसमें पानी भी बहता था, जो है पानी भी बहता था। तो अभी इस पे काम चल रहा है, देखो सामने भी अभी काम कर रहे हैं। तो हो सकता है कि कुछ एक महीनों बाद ये और ज़्यादा बेहतर नज़र आए। तो बहुत तेज़ धूप होने लगी। देखिए पक्षियों के लिए ये घोंसले बना के रखे हुए हैं आर्टिफिशियल। तो अभी हम नीचे जा रहे हैं ढलान की तरफ। हाँ, मुझे आवाज़ सुनाई दी है कि कमल ही कमल है उधर। देखते हैं कितने कमल के फूल हैं। कमल के पौधे तो नहीं लग रहे ये। चलिए चलते हैं वापस मेन गेट की तरफ। और हमने butterfly park पूरा विजिट कर लिया है। ऑलमोस्ट सारी चीज़ें आपको बताई गई हैं इसके अंदर, और लगातार इसके अंदर अभी भी काम चल रहा है और इसको खूबसूरत बनाने की पूरी कोशिश हो रही है। देखिए हम लोग उस रास्ते से गए थे वहाँ से, और हम लोग इस रास्ते से क्रॉस करके Aravli में गए और हम लोग इस तरफ से आ रहे हैं। और ये हमारे साथ के पूरा ग्रुप है, ये सारे हमारे साथ के ग्रुप हैं। तो दोस्तों यदि आपको हमारे योगा डे स्पेशल वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, tata, bye bye, take care.